Hello students, welcome back Vidyamandir English class. और आज जो आप पढ़ने जा रहे हैं chapter A Girl with a Basket, written by William C Douglas. तो ये जो चैप्टर है इसकी समरी जो है वो हमने आपको पिछले वीडियोस में बता दी है और जिसको कि आपने शायद देख भी लिया होगा। यदि आपने नहीं देखा है तो इस चैप्टर की समरी के लिए आप हमारे चैनल पर जाकर A Girl with a Basket की समरी वीडियो निकाल लीजिए और उसको भी पढ़ लीजिए शॉर्ट में। और ये जो चैप्टर आप पढ़ रहे हैं लाइन वाइज डीपली पढ़ेंगे। तो चलिए अब अपनी स्क्रीन की तरफ चलते हैं और चैप्टर को स्टार्ट करते हैं।
Let's start the chapter. I had left New Delhi for the Himalayas. मैं नई दिल्ली से हिमालय के लिए चल चुका था। I was going as far as Bareilly by train. Bareilly तक मैं रेलगाड़ी से जा रहा था। And then by car to Ranikhet. और फिर कार से रानीखेत तक जा रहा था। An old British Army hill station located on a 6,000 foot ridge opposite a 120 mile stretch of snow-capped
Himalayas. An old British army यानी कि जो स्नो कैप्ड हिमालयाज माने क्या होता है, बर्फ से ढके हिमालय पर्वत, यानी कि जो बर्फ से ढके हिमालय के सामने 120 मील वाले विस्तार में 6000 फीट ऊंचे पहाड़ी उठान पर स्थित पुरानी अंग्रेजी फौज यानी एन ओल्ड ब्रिटिश आर्मी, पुरानी अंग्रेजी फौज की क्या थी, एक हिल स्टेशन, एक छावनी थी। The train was slow, train की गति जो थी वो धीमी थी। And it stopped at all the way stations, और यह आने वाले रास्ते के सभी स्टेशंस पर रुकती थी। एट एवरी स्टॉप, प्रत्येक स्टॉप पर, I swung open the door of my compartment,
मैं अपने कंपार्टमेंट का यानी कि अपनी ट्रेन के डिब्बे का दरवाज़ा खोल दिया करता था एंड वॉक द प्लेटफॉर्म और प्लेटफॉर्म पर घूम लेता था। The platform were packed with people, Sikhs, Muslims, Hindus, soldiers, merchants, priests, porters, beggars, hawkers. यानी कि जो प्लेटफॉर्म था विभिन्न लोगों से भरा हुआ था। कौन-कौन लोग थे वहाँ पर? जैसे सिख थे, मुस्लिम थे, हिंदूज थे, सोल्जर्स यानी फौजी थे, मर्चेंट्स व्यापारी थे, प्रीस्ट्स पुजारी थे, पोर्टर्स यानी कुली थे, बैगर्स भिखारी थे, हॉकर्स यानी कि फेरी वाले थे। ऑलमोस्ट एवरी वॉज बेयरफुट, लगभग प्रत्येक व्यक्ति नंगे पैर था। And dressed in loose white garments, और उन्होंने ढीले ढाले सफ़ेद रंग के कपड़ों को पहन रखा था। I would ask at least, at least होता कम से कम, थ्री पीपल यानी मुझे कम से कम तीन लोगों से पूछना पड़ता था before I could find one who spoke English, तब मुझे कोई ऐसा मिलता था जो इंग्लिश बोल लेता था। We would talk world affairs and every major topic. हमने उनसे प्रत्येक बड़े-बड़े टॉपिक पर बातें की। और किस पर बात की? उस दिन की खबरों पर आधारित दुनिया के the news of the day यानी उस दिन की खबरों पर आधारित प्रोड्यूस्ड, जो प्रोड्यूस हुई थी खबर यानी चारों तरफ फैली हुई थी, उनसे संबंधित मैंने बड़े-बड़े टॉपिक्स पर उन लोगों से बातें की। इन दिस वे, इस प्रकार, I was trying to get a feel of the pulse of the nation, मैं राष्ट्र की भावनाओं को जानने की कोशिश कर रहा था। पल्स ऑफ द नेशन यानी a feel of the pulse of the nation, पूरे का अर्थ क्या होगा? राष्ट्र की भावनाओं को जानने की कोशिश करना। Checking opinion against official attitudes and reports, और क्या कर रहा था इस प्रकार में? सरकारी दृष्टिकोण तथा रिपोर्ट से उनके बारे में, यानी फिर से यही लाइन, उनकी राष्ट्र की जानकारी करने की कोशिश कर रहा था। The route lay through one of the richest of India's agriculture areas. जो रूट था यानी जो ट्रेन चल रही थी, जिस रूट से होकर जा रही थी, वह क्या था? थ्रू होकर जाता था one of the richest of India's agriculture areas, यानी कि भारत के कृषि प्रधान स्थानों से, क्षेत्रों से होकर जा रहा था। This was the plain of the upper Ganga, और यह गंगा का, ऊपरी गंगा का एक सपाट समतल हिस्सा था। A thousand feet above sea level, और समुद्र की गहराई से ये हजारों फुट ऊपर था। बट ट्रॉपिकल, लेकिन भूमध्यीय था। ट्रॉपिकल मीन्स होता है भूमध्यीय। The Ganga was brown silt, Ganga कैसी थी? ब्राउन स्लिट थी, यानी कि गंगा जो थी उफन रही थी। ब्राउन स्लिट मतलब उफन रही थी। सोलन विथ फ्लड वाटर्स, यानी ऐसा लग रहा था जैसे कि उसमें बाढ़ आ रही हो। Its overflow inundating thousands of acres of rice, उसमें क्या था, जो गंगा थी इंडेंटिंग थाउजेंड्स यानी कि थाउजेंड्स एकर्स यानी हजारों, आ, मील दूर तक चावल की खेती उसमें हो रही थी, यानी कि चावल की हजारों एकड़ की फसल को पानी से भरी हुई थी। यानी जो गंगा थी बाढ़ की तरह जो उफन रही थी उसकी वजह से हजारों एकड़ भूमि में जो चावल हो रहा था उसमें पूरा पानी भरा हुआ था। To the north were jungles, great expanses of grass, और नॉर्थ में यानी उत्तर में क्या थे, जंगल ग्रेट यानी बड़े-बड़े जंगल थे, एक्सपेंसेस ऑफ ग्रास, और उसमें क्या हो रही थी, घास हो रही थी, यानी बड़ी-बड़ी घास हो रही थी। Than a man's head, higher than a man's head, कितनी ऊँची थी, आदमी के सिरों से भी ऊँची वह घास थी। And unbroken except for an occasional clumps of trees, और वहाँ पर जो अन ओकेजनल यानी कि अपने आप से, an occasional clumps of trees यानी अपने आप से जो पेड़ उग आते हैं वो लाइन से बहुत सारे पेड़ थे। द होम ऑफ टाइगर्स, और वे पेड़ जो थे वो क्या बन गए थे, जंगल का रूप थे, और वो जंगल जो थे वो क्या थे, the home of tigers, tiger के घर थे, एलिफेंट्स के थे, पाइथन्स के थे एंड कोबराज के घर थे। एवरीवेयर एल्स, प्रत्येक स्थान पर, there was flat land running to the horizon, यानी कि सपाट भूमि थी, फ्लैट स्थान था, फ्लैट लैंड थी, जम-, जमीन थी। रनिंग टू द हॉरिजन, वह कहाँ तक जा रही थी दौड़ती हुई, हॉरिजन। हॉरिजन मीन्स होता है क्षितिज, यानी ऐसा स्थान जहाँ की समुद्र और आकाश एक समान दिखने लगे, ऐसा लगता हो मानो वो आपस में एक दूसरे को छू रहे हों, उसे कहते हैं हॉरिजन। या फिर इस तरीके से कह सकते हो इसको कि जहाँ तक आपकी दृष्टि दूर तक जा सके, उसको क्या कहते हैं? क्षितिज। But dotted here and there by the sacred banyan tree, लेकिन इधर उधर क्या लगे हुए थे? बैनियन ट्री यानी बरगद के वृक्ष थे। और by rows of pakar trees, और पाकर के वृक्ष भी पंक्तिबद्ध होकर लगे हुए थे। Shaped like elms and having thick twisted thick having thick twisted trunks, और उसमें एल्म्स एक बेल होती है like elms and having thick twisted trunks, और उसमें क्या थी? मोटी मोटी घुमावदार ट्रंक्स तने थे। Hot humid air was moving in from the south west. Hot humid air यानी गर्म गर्म हवा चल रही थी साउथ वेस्ट की तरफ से। Monkeys, some of them mothers with babies clinging to them, कुछ बंदर अपनी माओ के साथ झूल रहे थे। And riding underneath swung of trees at the station. कहाँ घूम रहे थे, झूल रहे थे वो? स्टेशन पर जो पेड़ थे उस पर वो ऊपर नीचे झूल रहे थे। लुकिंग फॉर फूड, भोजन की तलाश कर रहे थे। द विलेजेस वी पास्ड, गांव जो आप वहां से गुजरे। Had walls made of mud, वह किसकी बनी हुई थी? मड। मड मीन्स होता है वैसे कीचड़, यहाँ पर क्या अर्थ देंगे उसका? मिट्टी। Mixed with water and cow dung. Cow dung means होता है गोबर, यानी कि उनकी जो दीवारें थी वो गोबर, पानी और मिट्टी को मिलाकर बनाई गई थी। Their peaked roofs were thatched. Peaked roof means होता है ऊपर की छत जो बनाई गई थी वो किससे बनाई गई थी? थैच्ड यानी कि छप्पर से बनाई गई थी। बंडल्स ऑफ ग्रास, और छप्पर किससे बनता है? घासों के बंडल से। टाइट टू बम्बू पोल्स, जिसमें कि बांसों को बांधा गया था। स्ट्रेच्ड अक्रॉस द रैप्टर्स, यानी आपस में खींच तान के उनको बांध दिया गया था। The day the pumpkin vines that grew over them, और उसी दिन क्या करते थे, उस पर आ, कद्दू की बेल को डाल दिया करते थे। वर इन ब्लूम, और उस पर क्या होती थी, वो उगाती थी। Trailing streaks of yellow over drab walls, किस पर उगाती थी? उन भद्दी दीवारों पर उगाती थी। इसको कैसे बोलेंगे एक लाइन में कि उस दिन उन भद्दी दीवारों पर उगी हुई कद्दू की बेलें फूलों से लदी हुई होती थीं और उन मटमैली दीवारों पर पीली पीली धारियां बना रही होती थीं।
एट वन स्टेशन, एक स्टेशन पर, my routine of talking with the people were interrupted. Interrupted means होता है बाधा उत्पन्न होना। एक स्टेशन पर मेरे बात करने का जो सिलसिला था वह अचानक से रुक गया। As soon as I alighted, जैसे ही मैं उतरा, a group of young children gathered around me, एक बच्चों का समूह मेरे चारों तरफ इकट्ठा हो गया। They were selling baskets, वे टोकरियाँ बेच रहे थे। Hand woven reed baskets with simple designs and patterns. वे जो टोकरियाँ थीं वो किससे बनी हुई थी? हाथ की बुनी हुई थी, कुछ सिरकियों से बनी हुई थी, कुछ सिंपल डिजाइन की और पैटर्न की थी। They held the basket high shouting words. उन्होंने बास्केट्स को ऊंचा उठा रखा था और कुछ शब्दों को चिल्ला रहे थे। I did not know, मैं नहीं जानता, but conveying unmistakably their desire, लेकिन मैं उनकी बिना किसी गलती के अनमिस्टेकेबली कन्वेइंग यानी समझ सकता था उनकी इच्छाओं को। डिजायर मीन्स क्या होता है? इच्छा। These were refugee children, ये कौन थे? रिफ्यूजी चिल्ड्रन थे कुछ। रिफ्यूजी मीन्स होता है शरणार्थी। When partition between India and Pakistan was decreed, जब इंडिया और पाकिस्तान के बीच बंटवारा का घोषणा हुई थी तो hundreds of thousands of people pulled up their roots, तो हजारों सैकड़ों लोगों की जड़ों को उखाड़ दिया गया था। एंड चेंज्ड देयर रेजिडेंसेस, उन्हें अपने घरों को परिवर्तन, परिवर्तन करना पड़ा था। 9 मिलियन पीपल लेफ्ट पाकिस्तान, उस समय 9 मिलियन मीन्स होता है 90 लाख लोगों को पाकिस्तान छोड़ना पड़ा था। एंड केम टू इंडिया, और वो भारत आए थे। Driven by the fear of religious fanaticism, किसकी वजह से आए थे? धर्मांध के डर की वजह से आए थे, यानी कहीं उन्हें धर्मांध यानी धर्म को चेंज ना करना पड़े। They were poor people to start with, शुरू में तो वे बहुत गरीब थे। They were poorer as they began their long trek, लेकिन जब उन्होंने अपनी लंबी ट्रैक, लंबी यात्रा को किया तो वे और भी अधिक गरीब हो गए। For all they could carry, और जो कुछ वे ला सके थे वो था was a bit of food, थोड़ा सा भोजन, एंड अ फ्यू बिलोंगिंग्स, कुछ और सामान। Soon they were out of food, जल्दी ही उनका भोजन भी खत्म हो गया। A few days after they started, कुछ दिन बाद उन्होंने फिर से अपनी यात्रा को प्रारंभ किया। They began to fall by the wayside from the weakness of hunger, और दे बिगेन टू फॉल, और वे गिरना स्टार्ट हो जाते थे उसी स्थान पर जहां वो गिरते थे। किसके कारण? From the weakness of hunger, भूख की कमजोरी के कारण। एंड डाइड, और मर जाते थे वेयर दे फेल, जहां वे गिरते थे।
The children selling baskets were sons and daughters of these refugees. वे बच्चे उन्हीं शरणार्थी लोगों के पुत्र और पुत्रियाँ थे। दे और their parents और relatives had gathered in the cities. वे और उनके माता-पिता उसी शहर में और उनके रिश्तेदार इकट्ठे रहते थे। सेटिंग अप स्टॉल्स, उन्होंने अपनी दुकानें लगाई हुई थी। मैन्युफैक्चरिंग सिंपल आर्टिकल्स, कुछ सादा सी चीज़ों का निर्माण करते थे वे। Trying to make a living in markets, और वे उस मार्केट में जीवन जीने की कोशिश कर रहे थे। ऑलरेडी ओवर क्राउडेड, जो पहले से ही भरा हुआ था। They lived in cloth and grass shed they that lined the streets. वे ऐसी जगह पर रहने की कोशिश कर रहे थे। They lived in cloth and grass sheds, कहाँ पर? वे घास और कपड़े की बनी हुई झोंपड़ियों में, यानी गली में लाइन से वे झोंपड़ियाँ बनाई गई थी, यानी कि तंबू उन्होंने टेंट टाइप लगा लिए थे। The peasants among these refugees, उन शरणार्थियों के बीच में कुछ किसान भी होते थे। Had been accustomed to little all their lives for the annual income of an agriculture family. Had been accustomed, और वो अभ्यस्त हो गए थे, to little all their lives for the annual income, यानी कि जो उनकी वार्षिक आय छोटी सी हुआ करती थी उस के अंतर्गत जीवन जीने के लिए अभ्यस्त हो गए थे। ऑफ एन एग्रीकल्चर फैमिली, और एक कृषि परिवार डज नॉट एक्सीड, अधिक नहीं कमा पाते थे, on an average one hundred dollars a year, यानी एक साल में वन हंड्रेड डॉलर से अधिक वो कमा नहीं पाते थे। The average unskilled labourer makes thirty cents a day, और एक द एवरेज अनस्किल्ड लेबरर, और एक साधारण सा जो किसान हुआ करता था वो एक दिन में थर्टी सेंट्स या फिर कह सकते हैं एक हफ्ते में दो डॉलर से अधिक नहीं कमाता था। There is one meal a day, एक दिन में उनका जो भोजन होता था, एन ओनियन, एक प्याज, अ पीस ऑफ ब्रेड, एक ब्रेड का टुकड़ा, a bowl of pulse with milk, दूध के साथ एक कटोरी दाल, perhaps a bit of goat cheese, शायद बकरी के दूध का cheese, no tea, no coffee, no fat, कोई भी चाय, कॉफ़ी, फैट, वसायुक्त चीज़ें, नो स्वीट्स, कोई मिठाई नहीं, नो मीट, कोई भी मांस नहीं उनके खाने में हुआ करता था। One hundred dollars a year is not two dollars a week. यानी मतलब ये हुआ कि 100 डॉलर यानी एक साल में यदि वो 100 डॉलर कमा रहे हैं तो is not two dollar a week, तो एक हफ्ते में दो डॉलर भी नहीं पड़े। येट फिर भी even that small amount is hard to earn by selling baskets to people too poor to buy them. लेकिन इस छोटी सी इनकम को कमाने में भी, वो भी किससे, बाय सेलिंग बास्केट्स, टोकरियाँ बेचकर लोगों को, to people too poor to buy them, यानी वे बहुत ही ज़्यादा गरीब होते जा रहे थे। That no doubt is the reason, इसमें कोई संदेह नहीं है कि इज़ द रीजन, यह एक कारण था कि these little children descended on me like locust, यानी यह जो बच्चे थे मेरे चारों तरफ लाइक लोकस्ट यानी टिड्डियों की भांति इकट्ठे हो गए थे। अब टिड्डी आपको बताने की आवश्यकता नहीं है, टिड्डी सभी लोग जानते हो। अभी हाल में ही राजस्थान में टिड्डियों ने फसल पर आक्रमण कर दिया है। टिड्डी एक प्रकार का कीड़ा होता है जो पूरी फसल को बर्बाद करता है और वह जो कीड़ा है वो एक झुंड में ही आगे की तरफ चलता है। इसी प्रकार से बच्चे भी झुंड के समान राइटर के चारों तरफ इकट्ठे हो गए थे। आई एन अमेरिकन, मैं कौन था, एक अमेरिकन था। Was doubtless the most promising market they had seen, और उन्होंने मेरे अंदर एक अच्छा मार्केट देखा था। अच्छा मार्केट से मतलब है कि मैं उनकी बहुत सारी चीज़ों को खरीद लूँगा। I bought one tiny basket for a few annas, मैंने कुछ आना में उनकी एक छोटी सी बास्केट को खरीदा। Another fruit basket for a bit more, थोड़े से अधिक पैसों में मैंने एक फलों की टोकरी खरीद ली। A beautiful waste paper basket for a rupee, एक रुपए में मैंने एक उनकी अ फ्यू फैंस नहीं basket for a rupee, a lovely sewing basket for a rupee, एक रुपए में मैंने सिलाई की बास्केट खरीदी। A few fans for an anna, एक आना में मैंने कुछ फैंस खरीदे। और टू अ पाइस, और एक दो पैसे में। My arms were filled and I had not spent fifty cents, मेरे हाथ भर गए थे और मैंने अभी फिफ्टी सेंट्स भी खर्च नहीं किए थे। द चिल्ड्रन पास्ड इन, बच्चे वहाँ से गुजरे। शाउटिंग देयर वेयर्स, अपनी आवाज़ों में चिल्लाते हुए। I was a prisoner completely surrounded, मैं चारों तरफ से पूरी तरीके से घिर गया था और एक कैदी के रूप में बन गया था। आई वॉज प्रिजनर से ये एक्सप्लेन की लाइनें हैं आपकी।
पूरा स्टेंजा हैगा रिंग एनी हार्ट तक। ये हम नेक्स्ट वीडियो में आपको एक्सप्लेन समझाएँगे इसकी अलग से। सराउंडेड अनेबल टू मूव, और मैं हिलने के भी काबिल अब नहीं था। द मोस्ट डिलीजेंट, यहाँ से भी एक्सप्लेन आती है। The most diligent aggressive vendor was a beautiful girl of nine right in front of me. The most diligent aggressive यानी वह एक बहुत ही ज़्यादा अच्छी सुंदर एग्रेसिव उत्तेजित टाइप की एक फेरी वाली सुंदर लड़की जो कि नौ वर्ष की थी मेरे सामने आई। She had a lovely basket with handle, और हैंडल वाली एक सुंदर बास्केट वह ली हुई थी। And she wanted a rupee and a half for it, और इसके लिए वो डेढ़ रुपए लगभग चाहती थी, और अबाउट थर्टी सेंट्स या फिर कह सकते हैं thirty cents. She was an earnest pleader, वह कौन थी? एक बहुत ही ज़्यादा प्रार्थनामयी लड़की थी, यानी कि उसने बहुत ही ज़्यादा एक करुणमय ढंग से प्रार्थना की। There were tears in her eyes, उसकी आँखों में आँसू थे। She pleaded and begged in tones, उसने प्रार्थना की और बड़ी ही रुद्र आवाज़ में, जैसे कि रो रही हो ऐसी आवाज़ में उसने कहा, that would wring any heart. Wring होता है मेल्ट होना, पिघलना, जिससे कि किसी का भी हृदय पिघल जाए। माय आर्म्स वर फुल, मेरी बाहें पूरी तरीके से भर चुकी थी। I had no room, मेरे पास अब कोई स्थान नहीं था। लेट अलोंग एनी नीड, नहीं मुझे कोई आवश्यकता थी। फॉर अनदर बास्केट, दूसरी किसी टोकरी की। बैलेंसिंग माय बास्केट, अपनी बास्केट को साधते हुए, and fans on my left arms, और लेफ्ट आर्म में पंखों को साधते हुए, I reached into my right coat pocket, मैंने अपने हाथ को अपनी राइट साइड की कोट पॉकेट में डाला, and got a handful of change, और एक मुट्ठी मैंने खेरेज यानी कि चेंज निकाला। Perhaps fifteen cents in all, शायद वे सब कुछ मिलकर फिफ्टीन सेंट्स रहे होंगे, पंद्रह सेंट्स रहे होंगे। Which I deposited in the basket, जिसको कि मैंने उसकी बास्केट में डाल दिया। That the young girl held imploringly before me, और वह लड़की मेरे सामने खड़ी रही। कैसे खड़ी रही? इम्प्लोरिंगली यानी प्रार्थना के साथ कहते हुए खड़ी रही। आई ट्राई टू एक्सप्लेन, मैंने कहने की कोशिश की, that I could not buy the basket, कि मैं उसकी बास्केट को नहीं खरीद सकता, but extended the gratuity as a substitute. Extended means क्या होता है? गेव, देना।
ग्रेच्युटी, ग्रेच्युटी मीन्स होता है किसी एक वस्तु के स्थान पर कोई अन्य वस्तु उपहार स्वरूप देना, लेकिन मैं उसके स्थान पर उसे उपहार स्वरूप ये पैसे दे रहा हूँ। आई रियलाइज्ड, फिर ये एक्सप्लेन की लाइनें हैं। आई रियलाइज्ड एट वंस, अचानक मैंने महसूस किया, what offence I had given, कि मैंने क्या अपराध कर दिया है। दिस चाइल्ड ऑफ नाइन, यह नौ वर्ष की बच्ची, ड्रेस्ड इन रेजेज, जिसके कपड़े फटे हुए थे, on and on the edge of starvation, और जो भूखमरी के कगार पर थी, रेज्ड हर चिन, उसने अपनी ठोड़ी को ऊपर उठाया, reached into the basket, basket में अपने हाथ को डाला, and with all the pride and graciousness, और पूरे गर्व और स्वाभिमान से, शान से, ऑफ अ लेडी, एक लेडी की पूरी शान से, handed the money back to me, उसने मुझे मेरा धन वापस कर दिया। There was only one thing, अब मेरे सामने एक ही कार्य था, I could do, जो मैं कर सकता था। I bought the basket, मैंने बास्केट को खरीद लिया। She wiped her eyes, उसने अपनी आँखों को रगड़ा, स्माइल्ड, मुस्कराई, and dash down the platform, और प्लेटफॉर्म से नीचे उतरती हुई चली गई। Headed for some grass hut, कहाँ चली गई? घास से बनी हुई झोपड़ी में वह चली गई। That would have at least thirty cents that night, और उस रात उस झोपड़ी में लगभग थर्टी सेंट्स आए होंगे। I told this story to prime minister, मैंने यह कहानी प्राइम मिनिस्टर को सुनाई, पंडित जवाहरलाल नेहरू को। I told him, मैंने उन्हें बताया कि इट वाज वन रीजन, कि एक कारण था, I had fallen in love with India, कि मैं इसी वजह से भारत से प्रेम करता हूँ। The people I saw in India, ये भी एक्सप्लेन की लाइनें हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइनें हैं, और ये चैप्टर ही पूरा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, काफ़ी एक्सप्लेन है इसमें जो कि एग्जाम में आते हैं। The people I saw in India, लोग जो मैंने भारत में देखे, those in the high, those in the villages as well as those in high office, कहाँ कहाँ देखे मैंने, उनमें चाहे वे गाँव में हों या ऊँचे पदों पर हों। Have both pride and lovely sense of decency and citizenship, उन लोगों में गर्व तथा सद्व्यवहार और नागरिकता के प्रति क्या थी, एक जीवंत भावना थी, लाइवली सेंस ऑफ डिकेंसी थी, दोनों का समावेश ही उनमें था। They also have a passion for independence, उनमें स्वतंत्रता के लिए भी तीव्र भावना थी। This beautiful child born in squalor and poverty, और यह एक छोटी बच्ची जो गंदे स्थान पर गरीबी में पैदा हुई थी, uneducated in both grammar and manners, जो कि दोनों ही तरीके से ग्रामर और तौर तरीके में अशिक्षित थी, had given me a glimpse of the warm soul of India.
उसने मुझे भारत की जीवंत आत्मा की एक झलक दिखा गई। तो ये आपका चैप्टर था A Girl with a Basket, जिसकी कि आपने लाइन वाइज मीनिंग्स अर्थ पढ़ लिए हैं।
और इसकी एक्सप्लेन के लिए हम नेक्स्ट वीडियो बनाएंगे, उसको आप अवश्य देखें। और जिन बच्चों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक अवश्य कीजिए और शेयर भी किया कीजिए अपने साथियों को, जिससे कि उनको भी फायदा होता रहे। Thank you, bye.